Hello hello guys, welcome to Crazy For Study. तो ये अभी तक की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेंटिंग है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट पेंटिंग, इसे मार्क कर लो। The evolution of Indian flag. Indian flag का इवोल्यूशन कैसे हुआ था, मतलब पहले फ्लैग इंडिया में कौन सा था, फिर कौन सा फ्लैग में कन्वर्ट हुआ, फिर किस तरीके का फ्लैग, फ्लैग आया था। तो आप देख सकते हो मेरी बुक में ये रहा, कुछ इस तरीके के तीन फ्लैग दिखाए हुए हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। ये वाला तो आया था 1906 में, ये वाला आया था 1921 में, और ये तो हमारा पता ही है जब नेशनल, हमारा नेशन आज़ाद हुआ था, यानी कि ये तब आया था, नेशनल फ्लैग है हमारा। तो ये वाला अब हम आज भी यूज़ कर रहे हैं, पर इससे पहले भी दो फ्लैग आ चुके हैं। तो इस पेंटिंग में हम वही पढ़ने वाले हैं। तो चलिए पेंटिंग स्टार्ट करते हैं। मेरी वीडियो स्टार्ट करने से पहले please make sure to subscribe my channel and press the bell icon ताकि नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो सबसे पहले नेम, हम जैसे हम हर पेंटिंग में यूज़ करते हैं ना, इसको भी इसी तरीके से हम प्यार से करेंगे। मतलब नेम देखो कौन है, the evolution of Indian flag, मतलब पेंटिंग का जो नाम है ना वही नेम में लिखा जाता है। इसके आर्टिस्ट कितना सिंपल है पता ही नहीं गाइस, इसके आर्टिस्ट नहीं पता हमें कि किसने कौन सा फ्लैग बनाया हुआ है। उसके बाद मीडियम कलर्ड क्लॉथ, ये ना क्लॉथ पर किया जाता है। जो मतलब आपको पता होगा आपका फ्लैग जो स्कूल में आप झंडा लहराते हो इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे में, वो मतलब कपड़े पे ही होता है, पेपर पे तो नहीं होता जब आपके सर या टीचर उसे मतलब फ्लैग को कराते होंगे, तो इसलिए कलर्ड, कलर्ड क्लॉथ पर किया गया था। इसका पीरियड तीन पीरियड है, 1906, 1921, 1947। तो ये तीनों इस वाले में फर्स्ट फ्लैग हुआ था, ये सेकंड फ्लैग हुआ था, ये थर्ड फ्लैग हुआ था, तीनों याद कर लेना। कोर्टेसी ये कहाँ मिल सकता है हमें, तीनों फ्लैग रखे हुए हैं। Ministry of information and broadcasting, government of India. भाई ये तो रटना ही पड़ेगा, रट्टा मार, इसका कोई दुविधा मेरे पास मतलब इसका कोई भी भाई वो नहीं है ट्रिक या कुछ भी है, तो रटना ही पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं मेन स्टेजेस। सबसे पहले फर्स्ट है, फर्स्ट 1906 में पहला फ्लैग हुआ था, ये उठा लो यहाँ से 1906 में, और वो कुछ फ्लैग इस तरीके का दिखता था। देखो ये रहा, सबसे ऊपर ग्रीन कलर था, ग्रीन, मिडल में येलो था और नीचे था रेड, नहीं ऑरेंज है शायद, ऑरेंज है हाँ, और बीच में लिखा हुआ था वंदे मातरम, ऊपर थे कुछ लोटस और यहाँ पे था मून और स्टार। तो इस तरीके से आपको जो जो दिख रहा है ना उसमें लिखे आना फर्स्ट स्टेज में। सेकंड स्टेज थी 1921 में, जिसमें सबसे ऊपर था वाइट, फिर था ग्रीन, फिर था रेड और बीच में बना हुआ था एक चरखा। थर्ड फ्लैग में ये तो किस कोई इसको कोई ऐसा बच्चा है जो इसको नहीं जानता होगा, भाई ये तो हमारा फ्लैग है, ये तो हम आज भी यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे ऊपर ऑरेंज, फिर वाइट, फिर ग्रीन, इसको तो सभी जानते हैं, तो रटा हुआ है आपका, इसको मतलब साइड कर दो आप लोग, ये दो आप देख लेना और आपकी ये पेंटिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके ही जाना और कमेंट कर देना आपको वीडियो में मज़ा आ रहा है या नहीं।